दोस्तों, rahulgandhi ने ऐलान किया है कि कर्नाटका में हमने 136 सीटें जीती थी, अब मध्य प्रदेश में 150 सीट जीतने वाले हैं।
इंटरनल असेसमेंट है कि एक सौ, एक सौ छत्तीस, एक सौ छत्तीस मिली कर्नाटक में। हमारा इंटरनल असेसमेंट है कि हमें एमपी में 150 मिलने जा रही है। तो कर्नाटक में जो किया उसको हम रिपीट, उसको हम रिपीट करने जा रहे हैं। Thank you.
जी हाँ, यानी कि अपने आप में बहुत बड़ा ऐलान है rahulgandhi का। और जैसे ही rahulgandhi ने 150 सीट जीतने की बात कही तो बीजेपी के अंदर हलचल मच गई। बीजेपी के कई सारे नेता कह रहे हैं कि rahulgandhi ख्वाब देख रहे हैं, लेकिन क्या वाकई में rahulgandhi की भविष्यवाणी सच हो सकती है? ये ऐलान बिल्कुल नतीजों में तब्दील हो सकता है? तो मेरा अपना ये मानना है कि बेशक हो सकता है, क्योंकि पिछली बार आपने देखा होगा कि बीजेपी को जनता ने नकारा था, लेकिन सिंधिया साहब इधर से उधर हुए और कांग्रेस की सरकार डेढ़ साल में बिखर गई और बीजेपी ने कहीं ना कहीं सत्ता अपने पाले में ले ली। लेकिन उसी बीजेपी में अब काफ़ी ज़्यादा हंगामा मचा हुआ है, क्योंकि एक तरफ तो सिंधिया के समर्थक जो हैं वो कहीं ना कहीं बेचैन है कि उन्हें टिकट मिलेगा नहीं मिलेगा। दूसरी बात, सिंधिया जी का यानी कि ज्योतिरादित्य सिंधिया का काफ़ी विरोध पार्टी के अंदर है। सत्यनारायण सत्तन का नाम आपने सुना होगा, कवि है और बीजेपी के अच्छे खासे कद्दावर नेता है। उन्होंने सिंधिया जी को लपेटा है, अच्छा खासा लपेटा है कि वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, उनके समर्थक बहुत भ्रष्टाचार मचाए हुए हैं। दूसरी बात, बीजेपी के कद्दावर नेता, यहाँ तक कि पूर्व मुख्यमंत्री कैलाश जोशी के बेटे दीपक जोशी बीजेपी का दामन छोड़कर कांग्रेस में आ गए। ये बहुत बड़ी बात है। यानी कि जिस तरह से कर्नाटका में चल रहा था ना खेल कि बीजेपी के बड़े-बड़े नेता टूट-टूट कर कांग्रेस में आ रहे थे, यानी कि उन्हें कुछ तो नजर आता है कि कहीं ना कहीं पार्टी अब जाने वाली है, सत्ता परिवर्तन होने वाला है, इसलिए वो टूट-टूट कर जैसे आ रहे थे वैसे ही कहीं ना कहीं अब मध्य प्रदेश में आ रहे और कांग्रेस काफ़ी मजबूत स्थिति में दिखाई देती है। दूसरी बात, अगर कांग्रेस जिस तरह से वायदे कर रही है, क्योंकि ओल्ड पेंशन वाला जो मास्टर स्ट्रोक खेला है कांग्रेस ने, वो बड़ा मददगार साबित हो रहा है, लोगों को अपनी तरफ खींच रहा है, तो इसलिए कहीं ना कहीं कांग्रेस जो दाव चल रही है वो बिल्कुल सटीक बैठते हुए जा रहा है। और बीजेपी के अंदर कई सारे कह सकते हैं कि मामलात देखने को मिल रहे हैं, उन्हीं के पार्टी के नेता एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, खींचतान करते हुए दिखाई दे रहे हैं। लेकिन अगर सिंधिया समर्थक लोगों को टिकट नहीं मिलेगा तो और भी बवाल हो सकता है, और अब वो बवाल कितना बड़ा होगा ये तो हम कह नहीं सकते, लेकिन इतना ज़रूर आपको बता सकते हैं कि हाँ, बीजेपी में जो चीज़ें देखी जा रही है, जो हो रहा है, उससे बात साफ है कि मध्य प्रदेश में फिर से कांग्रेस को कहीं ना कहीं सहयोग मिल सकता है, सत्ता मिल सकती है। और जिस तरह से कांग्रेस की तरफ से सवाल उठता रहा है कि जनता तो शुरू से हमारे साथ थी, जनता हमें सपोर्ट कर रही थी, लेकिन अगर लोग नहीं बिकते तो, नेता नगरी नहीं बिकते तो हमारी सरकार होती। अब देखना ये है कि rahulgandhi की भविष्यवाणी कितनी सच होती है, नहीं होती है। दूसरी बात राजस्थान की कर लेते हैं तो राजस्थान में मोदी सरकार एक्टिव हो चुकी है, चाहती है कि इस बार वो अपनी सत्ता बना ले, लेकिन अशोक गहलोत जो मास्टर स्ट्रोक खेल रहे हैं, जिस तरह से उन्होंने वहाँ योजनाएं बिल्कुल क्रियान्वयन की है, लागू की है, उसके चलते मुश्किल लग रहा है कि वहाँ पर सत्ता परिवर्तन हो। और वैसे भी राजस्थान में हर पाँच साल में सत्ता बदल जाती है, लेकिन इस बार चांस थोड़ा कम लग रहा है। आपको क्या लगता है राजस्थान के बारे में? दूसरी बात, छत्तीसगढ़ की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर भी बीजेपी काफ़ी मेहनत में लगी हुई है कि कैसे न कैसे जो है भूपेश बघेल को साइड किया जाए और दरअसल हम वहाँ एंट्री कर ले, हमारी सरकार बन जाए। लेकिन वहाँ भी बड़ी चुनौतियाँ हैं, क्योंकि कर्नाटक के चुनाव से मोदी सरकार बिल्कुल घबराई हुई है, परेशान हैं। हमने बीते कल देखा ही है किस तरह से नए संसद भवन का उद्घाटन हो गया। उद्घाटन में विपक्ष बिल्कुल नज़र नहीं आया क्योंकि बहिष्कार कर रहा था विपक्ष। तो उधर हमारे देश की जो पहलवान बेटियां हैं वो सड़कों पर हमने किस तरह से उनको पुलिस घसीटते हुए लेके गई। मोदी सरकार को आप जो समझ रहे हैं ना लोग, वो ये जान रहे हैं कि कहीं ना कहीं ये किसी तरह से अहम में आ चुकी है कि हम तो बहुत ज़्यादा सीटें जीत के आएंगे, इस बार रिकॉर्ड बना देंगे, ये कर देंगे वो। लेकिन कहते हैं ना कि जब दरअसल आप किसी चीज़ को समझते नहीं हो, जब आप लोकतंत्र की बात तो करते हो लेकिन लोकतंत्र को महत्व नहीं देते हो, जब आप हर किसी पर कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि जब जो मांग करता है उसको ना सुनते हुए उसको कहीं ना कहीं पुलिस के दम पर, उसको कहीं ना कहीं ब्यूरोक्रेट्स के दम पर, जांच एजेंसियों के दम पर जो हाल होता है वो देखते हैं, तो जनता कहीं ना कहीं ये चीज़ें बहुत अच्छे समझती है। और समझती है तो फिर चुनाव नतीजे जब आते हैं तो फिर ये कहते हैं कि नहीं नहीं गलती हमारी नहीं है, जनता दरअसल ये हो गया, दरअसल वो हो गया, हुआ कुछ नहीं। जनता बोलती भले ही नहीं है लेकिन चुनाव के वक्त में कहीं ना कहीं सब चीज़ें याद रखती है। अब मध्य प्रदेश में जो बात कही गई है, rahulgandhi जो कह रहे हैं, ये कोई बड़ी बात नहीं है। अभी मीडिया बताने लगेगी कि 150 सीट, 160 सीट आ, कहीं ना कहीं जो है उसके हाथ में आ सकती है, कांग्रेस के हाथ में। तो दरअसल मध्य प्रदेश में जो हालात है उसके चलते हम ये मान सकते हैं कि हाँ, यहाँ पर कांग्रेस फिर से सत्ता में काबिज हो सकती है। इधर अगर हम बात करें मध्य प्रदेश की तो महाकाल मंदिर में जो मूर्तियां गिरी हैं, 700 करोड़ का प्रोजेक्ट था और ख़ुद मोदी जी ने कहीं ना कहीं वहाँ जाकर उद्घाटन किया था। बताइए, वहाँ जो ऋषि की मूर्तियाँ थी वो गिर गई, आंधियाँ में गिर गई। भ्रष्टाचार के आरोप लग रहे हैं शिवराज सरकार पर कि आपने जो ठेका दिया वो गुजरात की कंपनी को दिया और इतनी महंगी मूर्तियाँ बनाई उसके बावजूद गिर रही है। बहुत सारी चीज़ें हैं। तो सीधी सी बात है कि देश कहीं ना कहीं एक समय तक, एक कह सकते हैं एक परीक्षा तक हम ये मान सकते हैं, आपको जांचता है, परखता है, जब लगता है कि अब बहुत हो गई, क्योंकि मुद्दे जो है ना, मुद्दे विहीन होते हैं बीजेपी के पास। अब आप मुद्दे देखिए, मुद्दों के नाम पर आपको हमने कर्नाटका में देखा, बात करना चाहिए थी रोजगार की, बात करना चाहिए थी महंगाई से मुक्ति की, बात करना चाहिए थी दरअसल इस देश की इकोनॉमी जिस तरह से मतलब पर कैपिटा इनकम बढ़ाने की बात करते तो बेहतर होती है ना, बच्चों के भविष्य के लेकर बात करते तो कर्नाटका के भविष्य को लेकर बात करते, लेकिन वहाँ भी बजरंग बली याद आ गए उन्हें। स्मृति ईरानी मैडम की बात करें तो उन्होंने प्रियंका गांधी को नमाज पढ़ते हुए देख लिया, यानी कि और जेपी नड्डा साहब आशीर्वाद वगैरह की बात करने, यानी कि सीधी सी बात है, आप जनता को 5 साल, 10 साल, 15 साल, 20 साल और 25 साल हम ये मान सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने अंडर में कर लें, हो सकता है कि उनकी जो दिमाग की शक्ति है उसका आप समझ लें, उस हिसाब से बात करें, लेकिन पब्लिक कभी ना कभी तो हर एरा बदलता है, हर समय बदलता है, पब्लिक ये समझने लगती है कि अब बहुत हुआ और अब पटकनी देना है, और पटकनी देने में देर नहीं करती है। तो 2024 के लोकसभा चुनाव भी नज़दीक है और उसके पहले कुछ विधानसभा चुनाव भी हैं। अगर विधानसभा चुनाव में बीजेपी को शिकस्त मिली, बीजेपी को हार मिली, तो यकीन मान कर चलिए 2024 के लोकसभा चुनाव भी काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होंगे। ये जो पूर्ण बहुमत की सरकार की बात करते हैं या फिर पूर्ण सीटों का जो ख्वाब देखते हैं, हो सकता है कि राज सिंहासन डोल उठे और हो सकता है ये भी कि 2024 के चुनाव 23 में ही करवा दिए जाए, क्योंकि मोदी सरकार की उम्र होती जा रही है और उम्र होने के बाद कह सकते हैं कि आरएसएस वाले भी कहेंगे कि हमने मुरली मनोहर जोशी आडवाणी साहब को उम्र के चलते ही कहीं ना कहीं आउट ऑफ किया या मार्गदर्शक मंडल में डाला, तो मोदी जी को मार्गदर्शक मंडल में डाल दिएंगे। तो उम्र को लेकर हो सकता है कि सरकार, मोदी सरकार सोच रही है कि 24 के चुनाव 23 में करवा दिए जाए, ये हो सकता है। आपको क्या लगता है कमेंट में बताइएगा।